लोगों से जादा उम्मीद मत रखो, परना हमेशा उदास रहोगे और लोगों को जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा। ये रिष्टे भी अजीब होते हैं, बिना विश्वास के शुरू नहीं होते और बिना दोखे के खत्म नहीं होते। मुसीबत के समय मदद का दिखावा करने वाले लोग अक्सर आपकी तबाही को देखकर बहुत कुश होते हैं, हरुसा तो अपनी सांसों का भी नहीं है और हम इनसानों पर कर लेते हैं, अब मुझे तकलीफ नहीं होती, चाहे कितनी ही उचाईयों से मुझे गिराया जाए, क्य आपका विश्वास चट्टान भी हिला सकता है और आपका शक आपके रिष्टों में चट्टान खड़ी कर सकता है आपका भी ये मत सोचो कि आप अकेले हो, बल्कि ये सोचो कि आप अकेले ही काफी हो जाया ना करो अपने अलफाज हर किसी के लिए, बस खामोश रह कर देखो कि आपको समझता कौन है एक वक्त ऐसा भी आता है, जब इंसान दर्द सहना भी सीख जाता है रूटने का हक तो अपने ही देते हैं, परायों के सामने तो मुस्कुराना ही पड़ता है किसी को चाहना गलत नहीं होता, लेकिन किसी को चाहकर छोड़ देना बहुत गलत होता है मैं जब डूबा तो समंदर को भी हैरत होई, यह अजीब शक्स है, किसी को पुकारता ही नहीं जो इनसान हमेशा खामोश रहता है, वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है सच्चा प्यार अकसर गलत लोगों से ही होता है केवल जिद की एक गाट खुल जाए, तो उलजे हुए सारे रिष्टे सुलच जाए सबर की एक बात बहुत अच्छी होती है, जब वो आजाता है, तो फिर किसी चीज की इच्छा नहीं रहती अच्छे लोग खुशियां दे जाते हैं, और बुरे लोग सबक दे जाते हैं ये ऐसा युग चल रहा है, जहां धर्म के नाम पर लड़ने को सब तयार है लेकिन धर्म के रास्ते पर चलने को कोई भी तयार नहीं है इस कल युग में लोग भी कमाल करते हैं, भाई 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 बोलकर और फिर इस्तमाल करते हैं अपनी तकलीफ सरफ उन्हीं बताओ, जो आपका दर्द समझने के काबिल हो खुद को इतना भी दिलासा मत दीजिए, क्योंकि कोई इतना भी बिजी नहीं होता कि उसे आपके लिए वक्त नहीं ना मिले अक्सर आप बेवजह ही उनके लिए परेशान रहते हैं, जो आपको अपनी परेशानी समझते हैं दूसरों की जिन्दगी में अपनी जगे ढूनना बंद कर दो, विश्वास रखना आप बहुत खुश रहोगे वहम मत पालो कि हर रिष्टा खास होता है, या हर अपना दिखने वाला शक्सी आखिर में दोखे बाज होता है जिन्दगी में ऐसा एटिट्यूड अपनाओ, कि जो जैसा है, उसे उसी भाषा में समझाओ बुरे वक्त में जो इनसान आपका साथ छोड़ दे, तो ये मान लेना, कि वो आपके साथ कभी था ही नहीं मैंने जिसको जब जब मौका दिया, उसने तब तब मुझको दोखा दिया शिकायतों की भी एक इज़त होती है, इसलिए ये हर किसी से नहीं की जाती अब डर घाव से नहीं, लोगों के साथ लगाव से लगता है बहुत नजदीक से देख लिया है मैंने दुनिया को, तब ही तो अब सबसे दूर जाके बैठा हूँ दूसरों की सोच से अधिक करके दिखाना, बस यही आपकी सफलता है जिन्दगी में अगर कुछ अलग करना चाहते हो, तो भीर से हट कर चलना पड़ेगा भीर आपको हिम्मत तो देती है, लेकिन आपकी पहचान चीन लेती है किसी अपने को खो देने का डर, इस दुनिया का सबसे बड़ा डर होता है किसी सिरफ भई समझ सकता है, जिसने किसी अपने को खोया हो रहते हैं छोड़ने वाले छोड़ ही जाते हैं चाहे मुकाम कोई भी हो और निभाने वाले निभा जाते हैं चाहे हालात कोई भी हो मैंने देखा है कि दिल दुखने से जहरे की रंगत ही उड़ जाती है महबत अगर सची हो तो यादे बहुत दर्द देती है रुख जाती है नजर एक हद के बाद दिल करता है कि जहां तक तुम हो बस वहां तक देखूं इसी से भी हद से ज़ादा उम्मीद मत रखो क्योंकि लोग आपको उतना महत्व नहीं देते जितना आप समझ लेते हो क्यों रोते हो आप उस इंसान को खोने से जिसे कोई फरक नहीं पड़ता आपके होने और ना होने से गिर गए कुछ लोग मेरी नजरों से अपने गुरूर और भरकतों की वजह से बहुत महंगा पड़ गया कुछ सस्ते लोगों पर भरोसा करना आँखों में चुपा हुआ दर्द बता देता है कि दिल नहीं भरोसा तूटा है लोग समझदार इतने होते हैं कि सामने वाले का हर जूत पकल लेते हैं पर प्यार में दिवाने इतने हो जाते हैं कि फिर भी सचमान लेते हैं वक्त से जरा पूछ कर बताना कि क्या जख्म वाकई में भर जाते हैं अकेले छोड़ने वालों को बताना जरूरी है कि हम खुद के लिए अकेले ही काफी है मन का दुख शरीर के दुख से कई गुना जादा तकलीफ पहुचाता है इसलिए हमेशा अपने मन को प्रसन रखा करो जहर से भी जादा खतरनाक होती है ये महबत जरा सा कोई चखले तो फिर मर मर के जीता है इस दुनिया में अगर जीना है तो तुम भी थोड़ा सा मतलबी बनना सीखो क्योंकि यहाँ दोखा मिलते देर नहीं लगती ये जो लोग हमें नीचे गिराने में लगे हैं रिष्टों में ये सब हमारे अपने और सगे हैं फरक को जरा ठीक से समझो आप महंगे हो और हम कीमती हैं रिष्टा सरफ वही कायम रहता है जिसमें दोनों एक दूसरे को खोने से डरते हो बेवजह नहीं होती हर किसी से मुलाकाते किसी से सबक मिलता है तो किसी से ग्यान मिलता है याद तो बहुत आते हो लेकिन अब मिलने का मन नहीं करता तुम से गलत दिशा में दोड़ने से बहतर है कि सही दिशा में आराम से चलो कोई अगर मुफ्त में भी दे तो मत लेना क्योंकि दिल अभी और भी सस्ते होंगे जुबान कड़वी है लेकिन दिल साफ है कौन कब बदला है मेरे पास सब का हिसाब है बदलता वक्त और बदले हुए लोग कभी किसी के नहीं होते दोस्त हालात बदलने वाले रखो हालातों के साथ बदल जाने वाले नहीं खुद के उसूलों पे मरना भी जायज है किसी के साए में जिन्दा रहने की मेरी कोई हस्रत नहीं है समस्या का गुलाम बनने वाले कभी खुद के भग्य का निर्मान नहीं कर पाते 71% पानी हैं दुनिया में लेकिन फिर भी लोग डूपते प्यार में ही है किसी के बारे में सब कुछ जान लेना उसे फिर से अजनबी बना देता है जब किस्मत और हालाद दोनों खराब हो तो बहुत कुछ सुनना और सहना पड़ता है धैरिये रखिये कभी कभी जीवन में आपको सबसे अच्छा पाने के लिए सबसे बुरे दोर से गुजरना पड़ता है जब पैसे आते हैं तो इज़त भी आ चाती है लेकिन याद रखना वो इज़त पैसे की होती है आपकी नहीं मेरी फितरत में नहीं था तमाशा करना मैं सब जानता था पर फिर भी खामोश रहा जिन्दगी भर दूसरों को खुश रखते रखते मेरी खुशी नहीं खुशी कर ली दिल के मजबूत लोग अकसर रातों में रोते हैं जिन्दगी अपने हिसाब से ही जीने चाहिए लोगों को खुश करने के चक्कर में शेर को भी सरकस में नाशना पड़ता है भुकम और इश्क में बहुत समानता है एक मकान को घंडर बनाता है और एक दिल को घंडर बनाता है जो हैरान है मेरे सबर पे उनसे कह दो जो आसू जमीन पर नहीं गिरते वो दिल चीर देते हैं अगर हम बेवफा होते तो भीड होती वफादार हैं किसी लिया केले हैं उनकी भी क्या इज़त करना जिनकी हरकते ही कुतो जैसी हो क्या रिष्टा और क्या नाता यहां कोई किसी का साथ नहीं नभाता जब किसी इनसान को किसी अपने से दोखा मिलता है तो फिर वो इनसान कभी किसी पे भरोसा नहीं कर पाता किसी ने मुझे से पूछा कि दर्द की कीमत क्या है मैंने कहा मुझे नहीं पता मुझे तो सब दर्द मुफ्त में ही मिले हैं बस कुछ लोगों परहज से ज़ादा यकीन किया था मरने के बाद की गई तारीफ और दिल दुखाने के बाद मांगी गई माफी दोनों का कोई मतलब नहीं होता परेशानिया हमारी कमजोरियां थाबित नहीं करती बलकि हमें ये सिखाती है कि हमें और कोशिश करने की जरूरत है जब तक चुन्ना ना पड़े तब तक समझ ही नहीं आता कि हमारे लिए जरूरी क्या है कितनी भयानक होती है ये महबबत की सजाएं बोज सी लगने लगती है जिन्दगी ना जिया जाए और ना मरा जाए नाराजगी भी महबबत की तरह होती है क्योंकि हर कोई इसका हकदार नहीं होता आखों से जब भरोसे का चश्मा उतरता है तब समझ में आता है कि दुनिया आखिर क्या चीज़ है सब आदते छोड़ सकता हूं एक तुम्हारे लिए एक तुम्हारे सिवा तूटे हुए लोग अकसर कोशिश करते हैं दूसरों को जोड़े रखने की अकेला जरूर चलता हूं लेकिन किसी के पीछे हरगिस नहीं चल सकता समेट के ले जाओ अपने जूटे वादे अगली महबबत में तुम्हें इनकी फिर जरूरत पड़ेगी इस चोटे से दिल में किस-किस को जगह दूँ गम रहे या दर्द रहे पर याद रहे या तेरी याद रहे कौन सी पाता है सिर्फ बातों से सबक सिखाने के लिए एक आदसा भी जरूरी होता है याद रखना अकसर वही लोग हम पे उंगली उठाते हैं जिनको हमें चूने की आउकाद भी नहीं होती जब आपको खुद की एहमियत खुद ही बतानी पड़े तो समझ लेना कि अब आपकी वहां कोई एहमियत नहीं है जिन्दगी में जिस इंसान को सबसे कम शिकायते हैं सबसे ज़ादा सुखी सरफ वही रह सकता है आप चाहे कितने भी अच्छे इंसान क्यों न बन जाओ पर किसी ने किसी की कहानी में आप बुरे जरूर होते हैं मैंने गिरते हुए पत्तों से सीखा है अगर बोज बन जाओगे तो अपने भी नीचे गिरा देते हैं बात करने के लिए समय नहीं मन होना बहुत जरूरी है जिस दिन तुम मुझे खोदोगे उस दिन मुस्कुराते हुए भी रोदोगे किसी की आदत लगने में समय नहीं लगता लेकिन किसी की आदत खत्म होने में पूरी जिन्दगी गुजर जाती है पहली नजर में तो सिर्फ मोह जनम लेता है रेम तो आहस्ता आहस्ता ही होता है नशा शराब का होता तो उधर भी जाता ये नशा तो इश्क का है जान लेकर ही जाएगा आश की दुनिया समझ चके कि चुप रहने वालों को भी बहुत दर्द होता है एक भैतरीन जिन्दकी जीने के लिए ये स्विकार करना भी जरूरी है कि सब कुछ सब को नहीं मिल सकता यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं है तो तुम्हारे कोई अधिकार नहीं कि तुम किसी और को दोश्टो हैरात में मिल गए हम उने जिनकी आउकाद में भी हम नहीं थे हर किसी की जिन्दगी में एक ऐसा शक्स जरूर होना चाहिए कि जब वो आपसे अपहाल पुछे तो आप उसे सब कुछ सच बता सके जहां उम्मीदे खत्म हो जाती हैं सुकून की शुरूराद वहीं से होती है